हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपको ये बताने जारों कि कैसे आप अपने Vivo X90 Pro Android Mobile Phone में आप जो है वेक स्क्रीन 4 नोटिफिकिशन सेटिंग को आपना इनेबल कैसे कर सकते हैं यानि कि आन कैसे कर सकते हैं ठीक है और ये वेक स्क्रीन 4 नोटिफिकिशन सेटिंग ज सेलेक्ट करना है अब नोटिफिकिशन के इस पेज में आपको नीचे आना है या पर आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा वेक स्क्रीन 4 नोटिफिकिशन ठीक है इस ऑप्शन के ठीक सामने आपको ये बटन दिया हुआ है इस बटन को आपको टैप करना है तो ये बटन आपका notification आएगा उतनी बार आपके mobile phone की screen automatic on हो जाये करेगी तो यह setting जो है ना wake screen phone notification setting enable करने के बाद इस तरीके से काम करती है आपके mobile phone में अपको यह भी बता देता हूं कि कैसे आप इस setting को आप अपने mobile phone में shortcut तरीके से कैसे ढूंड सकते हैं इसके लिए आपको करना क्या होगा यह ज तरीके से तो आपको जो है ना नीची की साइड यह option शो हो जाएगा ठीक है वेक screen for notification यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जब यह आप इस सबसे उपर search बार में setting का name आप type करेंगे तो यहाँ पर आपको spelling मिश्टेक नहीं करनी है अगर आप यहाँ पर spelling मिश्टेक करेंगे तो नीची की साइड आपको यह option दिखाई नहीं देगा इस बात का आपको ध्यान रखना है ठीक है तो चलिए वीडियो को आगे continue करते है जब यह नीची की मिश्टेक की साइड दिए सब्सक्राव फबादे देगा गया झात्ता दो मिश्टेक की साइड यह बहल बात दो यहल्टेक की साइड़े पर आपको यह नहीं की रवाड़े।